नमस्कार, आज हम बात करेंगे भगवान गणेश जी के बारे में। क्या भगवान गणेश जी की प्रतिमा को मुख्य द्वार पे लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, और अगर नहीं लगाना चाहिए तो घर में उन्हें कहाँ स्थान दे, और क्या घर में एक से अधिक गणेश रखने चाहिए या नहीं रखने चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या भगवान गणेश की प्रतिमा को मुख्य द्वार पे लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। हम सभी जानते हैं कि भगवान गणेश जी प्रथम पूजनीय हैं। किसी भी देवी देवता की पूजा करने से पूर्व हम भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं। कोई भी शुभ कार्य आरंभ करने से पहले हम भगवान गणेश जी का आवाहन करते हैं, उनसे विनती करते हैं कि मेरा ये कार्य बिना किसी रुकावट के संपन्न हो जाए। हम जब किसी को द्वार पे बिठाते हैं सुरक्षा करने के लिए, हम उसे Dwarpal बना देते हैं, और अगर हम गणेश जी को Dwarpal बनाते हैं तो इससे उनका अनादर होता है। हम अगर एक पुरानी कथा के अनुसार देखें, जब माता पार्वती जी स्नान करने जा रही थी, उन्होंने भगवान गणेश जी को Dwarpal बना दिया था। उन्होंने उनको रखवाली करने के लिए कहा। जब शिव भगवान आए तो बहुत बड़ा विवाद उत्पन्न हुआ। तो Vastu के अनुसार ये कहा जाता है, जब भी भगवान गणेश जी को Dwarpal बनाया जाता है, वहां पर मनमुटाव और कलेश की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तीसरा कारण है, जब हम भगवान गणेश की प्रतिमा को द्वार पे लगाते हैं तो उनकी पीठ जो है घर के अंदर की ओर हो जाती है, जो कि Vastu के अनुसार दरिद्रता का सूचक है और घर में दरिद्रता आती है। चौथा कारण है, करीबन 250 वर्ष पूर्व गणेश जी की प्रतिमा को द्वार पे लगाने का चलन राजस्थान में शुरू हुआ था, जो कि तब राजाओं रजवाड़ों का राज्य माना जाता था। आज समृद्ध राज्य की सूची में राजस्थान का नाम कहीं भी नहीं आता। तो इससे हमें ये समझ आता है कि हमें भगवान गणेश की प्रतिमा को द्वार पर नहीं लगाना चाहिए। तो घर में गणेश जी को कहाँ स्थान दें? नॉर्थ, जो कि ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी की दिशा है, गणेश जी वहां स्थापित किए जा सकते हैं। North East, जो clarity of mind, insights, ideas का जोन है, वहां पर स्थापित किए जा सकते हैं। अगर आपकी सोच सीमित हो रही है, उसको बड़ा करना चाहते हैं, तो भी आप North East में गणेश जी लगा सकते हैं। तीसरा वेस्ट, जो कि प्राप्तियों की दिशा है, वहां पर भी गणेश जी लगाए जा सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं, क्या एक से अधिक गणेश जी रखे जा सकते हैं? गणेश जी जो कि बुद्धि के देवता हैं, इंसाइट्स के, आइडियाज के देवता हैं, अगर हम एक से अधिक गणेश जी घर में रखेंगे तो हमें एक से अधिक इंसाइट्स, आइडियाज आएंगे जो कि कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, हम सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। तो हमें घर पे एक ही गणेशा रखना चाहिए। भगवान गणेश सजावट की वस्तु नहीं है, उनके अपने स्थान पे स्थापित करें और इन तीनों में से किसी भी दिशा में लगाएं और उनको Dwarpal ना बनाएं। धन्यवाद।
हर घर होगा MahaVastu.